जब मैं मन की बात करता हूँ तब बोलता भले मैं हूँ, शब्द शायद मेरे है, आवाज मेरी है, लेकिन कथा आपकी है, पुर्शार्थ आपका है, पराक्रम आपका है, मैं तो सिरफ मेरे शब्द मेरी वानी का उपयोग करता था, और इसके कारण मैं इस कारिकम को नहीं कर रहा था एक बार तो मन कर गया था चुनाव समाप तो होते ही तुरंत ही आपके बीच चलाओं लेकिन फिर लगा नहीं वो संडे वाला क्रम बना रहना चाहिए लेकिन इस संडे ने बहुत इंतजार करवाया खैर आखिर मोका मिल ही गया है एक परिवारिक माहोल में मन की बा देता हुआ और एक प्रकार से न्यू इंडिया के स्पिरिट को सामर्थ देता हुआ यह सेलसला आगे बढ़े कई सारे संदेश पिछले कुछ महिनों में आये हैं जिसमें लोगों ने कहा कि वो मन की बात को मिस कर रहे हैं जब मैं पढ़ता हूं सुनता हूं अच्छा लगत है मैं अपनापन महसूस करता हूं कभी-कभी मुझे लगता है मेरी स्वर से समस्टी की यात्रा है इस मेरी अहम से वयम की यात्रा है मेरे लिए आपके साथ मेरा यह मौन सम्वाद एक प्रकार से मेरी स्पिरिचल यात्रा की अनुभूती का भी अउंस था कई लोगों ने केदारनाथ क्यों चला गया बहुत सारे सवाल पूछे हैं आपका हक है आपकी जिग्यासा भी मैं समझ सकता हूँ और मुझे भी लगता है कभी मेरे उन भावों को आप तक कभी पहुंचा हूँ लेकिन आज मुझे लगता है कि अगर मैं उस दिसा में चल पड़ूंगा तो श जादातर लोगों ने उसमस राजलीतिक अर्थ निकाले मेरे लिए मुझे से मिलने का वो अवसर था एक प्रकार से मैं मुझे मिलने चला गया था मैं और बाते दाज नहीं बताऊंगा लेकिन इतना जरूर करूंगा कि मन की बात के इस अल्प विराम के कारण जो खालीपन था केदार की घाटी में उस एकांद गुफा में शायद उसने कुछ भरने का अवसर जरूर दिया था बाकि आपकी जिगासा है सोचता हूं कभी उसकी भी चर्चा करूंगा कब करूंगा मैं नहीं कह सकता लेकिन करूंगा जुरूर क्योंकि आपका मुझे पर हग बनता है जैसे कप्रयास आपकी बातों में लगातार मैं मैसूस करता हूं मन की बात के लिए जो चिठ्षियां आती है जो इंपूट प्राप्त होते हैं वो रूटीन सरकारी कार्मकास से बिलकुल अलग होते हैं एक प्रकार चाहिए आपकी चिठ्षी भी मेरे लिए कभी प्रेणा क कारण बन जाती हैं तो कभी उर्जा कारण बन जाती है कभी कभी तो मेरी विचार प्रक्रिया को धार देने का काम आपके कुछ शब्द कर देते हैं लोग देश और समाज के सामने खड़ी चुनोतियों को सामने रखते हैं तो उसके साथ साथ समाधान भी बताते हैं मैंने दे प्रत्यक्ष्य परोक्ष्य रूप में प्रगट कर देते हैं अगर कोई स्वच्छता के लिए लिखता है तो गंदगी के प्रति उसकी नाराजगी तो जता आता है लेकिन स्वच्छता के प्रयासों की सरहना भी करता है कोई परियावरण की चर्चा करता है तो उसकी पीड़ा तो महसूस होती है लेकिन साथ साथ उसने खुद ने जो प्रयोग किये वो भी बताता है जो प्रयोग उसने देखे हैं वो भी बताता है और जो कलपनाएं उसके मन में हैं वो मताता है एक प्रकार से समसियाओं का समाधान समाज व्यापी कैसे हो इसकी जलक आपकी बातों में मैं महसूस करता हूँ मन की बात देश और समाज के लिए एक आईशनी की तरह है यह dignity बताता है कि देश्वास्यों के भीतर अंदरूनी मजबूती, ताकत और टैलेंट की कोई कमी नहीं है। जरुरत है उन मजबूतियों और टैलेंट को समाहित करने की, अवसर प्रदान करने की, उसको क्रियानुवित करने की। मन की बात ये भी बताता है कि देश की तरक्की में सारे 130 करोड देश्वासी मजबूती और सक्रियता से जुड़ना चाहते हैं। और मैं एक बात जरूर कहूंगा, मन की बात में मुझे इतने चिछें आती हैं, इतने टेलिफोन कोल आते हैं, इतने संदेश मिलते हैं, लेकिन शिकायत का तत्व बहुत कम होता है, और किसे ने कुछ मांगा हो, अपने लिए मांगा हो, ऐसी तो एक भी बात गत पांच वर्स में मेरे ध्यान में नहीं आई हैं। आप कलपना कर सकते हैं, देश के प्रधान मंतरी को कोई चिठी लिखें, लेकिन खुद के लिए कुछ मा प्रधान में नहीं कि देश के करणों लोगों की भावनाएं कितनी उंची होगी, मैं जब इन चीजों को एनालिसिस करता हूं, आप कलपना कर सकते हैं मेरे दिल को कितरा आनन्द आता होगा, मुझे कितनी उर्जय मिलती होगी, आपको कलपना नहीं है, कि आप मुझे चलात प्रश्यों से भरा हुआ है, जब मैंने आखिर में कहा था, कि हम 3-4 महिने के बाद मिलेंगे, तो लोगों ने उसके भी राजनीति गर्थ निकाले थे, और लोगों ने कहा करे, मोधी जी का कितना confidence है, उनको वरोसा है, confidence मोधी का नहीं था, ये विश्वास आपके विश्व विश्वास के foundation का था, आप ही थे, जिसने विश्वास का रूप लिया था, और इसी के अगानत सहज रूप से, आखरी मन की बात में मैंने कहे दिया था, कि मैं कुछ महिनों के बाद फिर से आपके पास आउँगा, एक्चुली मैं आया नहीं हूँ, आपने मुझे लाया है, आपने ही मुझे बिठाया है, और आपने ही मुझे फिर से एक बार बोलने का आउसर दिया है, इसी भावना के साथ चलिए, मन की बात का सिलसला आगे बढ़ाते हैं, जब देश में आपातकाल लगाया गया, तब उसका विरोध सिर्फ राजनेती के दाइरे तक सिमित नहीं रहा था, जेल के सलाखों तक अंदोलन सिमट नहीं गया था, जन जन के दिल में एक आक्रोश था, खोये हुए लोकतंतर की एक तडप सी, दिन राज जब समय पर खाना खाते हैं, तब भूग क्या होती, इसका पता नहीं होता है, वैसे ही, सामाने जीवन में लोकतंतर के अधिकारों के क्या मजा है, वो तो तब पता जलता है, जब कोई लोकतंतर के अधिकारों को छिन लेत आपातकाल में देश के हर नाग्रिक को लगने लगा था उसका कुछ छिन लिया गया है जिसका उसने जीवन में कभी उप्योग नहीं किया था वो भी अगर चुन गया है तो उसका एक दर्द उसके दिल में था और यह इसलिए नहीं था कि भारत के समिधान ने कुछ ववस्थाइं की हैं जिसके कारण लोगतंत्र पनपा है समाज ववस्था को चलाने के लिए समिधान की भी जरूत होती है काईदे कानून नियमों की भी अवशक्ता होती है अधिकार और कर्तवे की भी बात होती है लेकिन भारत गर्व के साथ कह सकता है कि हमारे लिए कानून नियमों से परे लोगतंत्र हमारे समस्कार है, लोगतंत्र हमारी संस्कृती है, लोगतंत्र हमारी विरासत है और उस विरासत को ले करके हम पले बड़े लोग हैं और इसलिए उसकी कमी देश्वासी महसूस करते हैं और आपात काल में हमने अनुभव किया था और इसलिए देश अपने लिए नहीं एक पूरा चुनाव अपने हित के लिए नहीं लोग तंतरकी रक्षा के लिए आहुत कर चुका था शायद दुनिया के किसी देश में वहां के जन जन ने लोग तंतरके लिए अपने बाकी हकों की अधिकारों की आवशक्ताओं की पर्वा न करते हुए सिर्फ लोग तंतर के लिए मरदान किया होता, ऐसा एक चुनाव इस देश ने 77 में देखा था, हाली में लोग तंतर का महा पर्व, बहुत बड़ा चुनाव भिहान हमारे देश में संपन हुआ, अमीर से लेकर गरीब, सभी लोग इस पर्व में खुसी से हमारे देश के भवि हो जाते हैं, हमें जो बहुमुल्य लोग तंतर मिला है, उसे हम बहुत आसानी से ग्रांटेड मान लेते हैं, लेकिन हमें स्वयम को याद दिलाते रहना चाहिए, कि हमारा लोग तंतर बहुत ही महान है, और इस लोग तंतर को हमारी रगों में जगा मिली हैं, सद्यों की चुनाव में 61 करोड से जादा लोगों ने वोट दिया 61 करोड यह संख्या हमें बहुत ही सामाने लग सकती हैं लेकिन अगर दुनिया के हिसाब से मैं कहूं अगर एक चीन को हम छोड़ दें तो भारत में दुनिया के किसी भी देश की आबादी से जादा लोगों ने उनकी संख्या अमेरिका की कुल जन संख्या से भी जादा है करीब दो गुनी है भारत में कुल मद्दाताओं की जितनी संख्या है वो पूरे उरोप की जन संख्या से भी जादा है यह हमारे लोग तंत्र की विशालता और व्यापक्ता का परिच्छा कराती हैं 2019 का लोगसभा का चुनाव अब तक के इतिहास में दुनिया का सबसे बड़ा लोगतांत्रिक चुनाव था। आप कल्पना कर सकते हैं। इस प्रकार के चुनाव संपन कराने में कितने बड़े स्तर पर समसाधनों और मानव शक्ति की आवश्यक्ता हुई होगी। लाखों शिक कर्मियों ने अपना दाइक तो निभाया। वहीं अलग लग राज्यों के 20 लाग पुलिस कर्मियों ने भी परिश्रम की पराकाश्ठा की। इनी लोगों की कड़ी मेहनत के फरस्वरूप इस बार पिछली बार से भी अधिक मद्दान हो गया। मद्दान के लिए पूरे द इसलिए किया गया ताकि हसुनिशित किया जा सके कि कोई मद्दाता अपने मताधिकारी से वंचित ना हो। अरुणाचल पदेश के एक रिमोट इलाके में महज एक महिला मद्दाता के लिए पोलिंग स्टेशन बनाया गया। आपको यह जानकर आश्यर्य होगा कि चुनाव आयोक के अधिकारियों को वहां पहुंचने के लिए दो दो दीन तक यात्रा करनी पड़ी है। यही तो लोकतंत्र का सच्चा सम्मान है। दुनिया में सबसे जादा उंचाई परस्थित मत्दान केंद्र भी भारत में है। यह मत्दान केंद्र हिमाचल प्रदेश के 14,000 फीट की उचाई परस्थित है। इसके अलावा इस चुनाओं में कर्व से भर देने वाला एक और तथ्य भी है। शाहिद इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि महलाओं ने पुरुषों की तरही उत्सा से मत्दान किया है। इस चुनाओं में महलाओं और पुरुषो प्रक्रिया से जुड़े प्रत्यक विक्ति को बहुत बहुत बधाई देता हूं और भारत के जागरुत मत दाताओं को नमन करता हूं। मेरे पैरे देश्वासियों आपने कई बार मेरे मुह से सुना होगा। बुके नहीं बुक। मेरा अगरह था कि क्या हम स्वागत सतकार में फूनों के बजाए किताबे दे सकते हैं। तब से काफी जगा लोग किताबे देने लगे हैं। मुझे हाली में किसी ने प्रेमचन की लोगप्रिय कहानिया नाम की पुस्तक दी। मुझे बहुत अच्छा लगा। हाला कि बहुत समय तो नहीं मिल पाया। लेकिन प्रवास के द्वरान मुझे उनकी कुछ कहानिया फिर से पढ़ने को मौका मिल गया। प्रेमचन ने अपनी कहानियों में समाज का जो यथार्थ चित्रन किया है। परते समय उसकी छवी आपके मन में बनने लगती है। उनकी लिखी एक एक बात जीवन थोड़ती है। आर्थिक विशमताओं पर चला गया। मुझे अपनी विवावस्ता के दिन याद आ गए कि कैसे इस विशे पर रात रात बर भर भास होती थी। जमिंदार के बेटे इश्वरी और गरीब परिवार के बीर की इस कहानी से सिख मिलती है। कि अगर आप सावधान नहीं हैं तो बुरी संगती का असर कप चड़ जाता है। पता ही नहीं लगता है। दूसरी कहानी जिसने मेरे दिल को अंदर तक छू लिया वहती इदगाह एक बालक के संवेदन सिलता। उसका अपनी दादी के लिए विशुद प्रेम। उतनी छोटी उम्र में इतना परिपक्व भाव। चार-पांच साल का हमीद जब मेले से चीम्टा लेकर अपनी दादी के पास पहुंता है। तो सच मायने में मानविय संवेदना अपने चरम पर पहुंच जाती है। इस कहानी के आखरी पंक्ती भाव करने वाली हैं क्योंकि उसमें जीवन की एक बहुत बड़ी सच्चाई है। बच्चे हामीद ने बुड़े हामीद का पाट खेला था। बुड़िया आमिना बाली का आमिना बन गई थी। ऐसी ही एक बड़ी मारमिक कहानी है। पुस्की रात इस कहानी में गरीब किसान जीवन की विडमना का सजीव चितरन देखने को मिला। अपनी फसल नस्ट होने के बाद भी हल्दू किसान इसलिए खुश होता है क्योंकि अब उसे कड़ाकी की ठंड में खेत में नहीं सोना पड़ेगा। हाला कि एक कहानिया लगभग सदी भर पहले की है। लेकिन इनकी प्रसंगिक्ता आज भी उतनी ही मैसुस होती है। इन्हें पढ़ने के बाद मुझे एक अलग प्रकार के अनुभूती हुई है। जब पढ़ने की बात हो रही है तब ही केसी मीडिया में मैं केरल की अक्षरा लाइबरी के बाले में पढ़ रहा था। आपको यह जानकर आश्यर्य होगा कि लाइबरी इडुकी के घने जंगलों के बीच बसे एक गाउं में है। यहां के प्रात्मिक विद्याले के सिक्षक पी के मुर्ली धरन और छोटी सी चाय की दुकान चलाने वाले पीवी चिन्ना थंपी इन दोनों इस लाइबरी के लि गुजरात हर किसी को एक नई रहा दिखा रही है। गुजरात में वांचे गुजरात अभियान का सफल प्रयोग रहा। लाखों के संख्या में हर आयू वर्क के व्यक्ति पुस्तक पढ़ने के इस अभियान में हिस्ता लिया था। आज की डिजिल दुनिया में गूगल भगर करूंगा कि कुछ समय निकाल कर अपने डेली रूटीन में किताब को भी जुरुस्तान दे। आप सचमझ में बहुत एंज्योई करेंगे और जो भी पुस्तक पढ़े उसके बारे में नरेंद्र मोदी एप पर जरूर लिखें ताकि मन की बात के सारे स्रोता भी उसके बारे में जान पाएंगे। मेरे प्यारे देश्वासियों मुझे इस बात के खुशी है कि हमारे देश के लोग उन मुद्दों के बारे में सोच रहे हैं जो नकेवल वर्तमान बलकि भविश के लिए भी बड़ी चुनावती हैं। मैं नरेंद्र मोदी एप और माय गौप आपके कॉमेंट्स पढ़ रहा था। और मैंने देखा कि पानी की समश्या को लेकर कई लोगों ने बहुत कुछ लिखा है। बेलगावी के पवन गोराई, भूमलेश्वर के सितांचु मोहन परिदा, इसके अलावा यश्शर्मा, सहाब अलताफ और भी कई लोगों ने मु आपको हिष्टा मयोभुव, स्थान उर्जे दधातन, महे रणाय चक्षसे योव सिवतमोरसह, तस्य भाजय तेहन उष्टी दिव मातरह। अर्थात जलही जीवन दाईनी शक्ती उर्जा का स्रोत है। आप मा के समान यानि मात्रुवत अपना आशिर्वात दे। अपनी कृपा हम पर बरसाते रहें। पानी की कमी से देश के कई हिस्से हर साल प्रभावित होते हैं। आपको राश्चरी होगा कि साल भर में बरसा से जो पानी प्राप्त होता है, उसका केवल आठ प्रतिशत हमारे देश में बचाया जाता है। सिरफ शिरफ आठ अब समय आ गया है इस समस्या का समाधान निकाना जाए मुझे विश्वास है हम दूसरी और समस्याओं के तरह ही जन भागिदारी से जन सक्ति से 130 क्रोड देश वाश्यों के सामर्थ सहयोग और संकल्प से इस संकट का भी समाधान कर लेंगे जल की महत्ता को सरवो पर ही रखते हुए देश में नया जलशक्ती मंत्राले बनाया गया है इससे पानी से सम्मंदित सभी विश्वाओं पर तेजी से फैसले लिए जा सकेंगे कुछ दिन पहले मैंने कुछ अलग करने का प्रयास किया मैंने देश भर के सरपंचों को पत्र लिखा ग्राम प्रधान को मैंने ग्राम प्रधानों को लिखा कि पानी बचाने के लिए पानी का संचक करने के लिए वर्षा क्या बूंद बूंद पानी बचाने के लिए विए ग्राम सभा की बैठक बलाकर गाओं वालों के साथ बैठकर के विचार मिमश करें मुझे प्रसंत है कि उन्होंने इस कार्य स्मय पूरा उत्सा दिखाया है और इस महिने की 22 तारी को हजारों पंचाइतों में कोरोडों लोगोंने स्रमदान किया काउं गाउं में लोगोंने जलकी एक एक बुन का संचे करने का संगल्प लिया आज मन की बात कारकम में मैं आपको एक सरपंच की बात सुनाना चाहता हूँ सुनिए जारखन के हजारी बाग जिले के कटक मसांडी ब्लॉक की लुपूंग पंचयत के सरपंच ने हम सब को क्या संदेश दिया है अमर नाम दिरीव कुमार अविदा सकय पानी बचावे ले जब परधान मंत्री हमनी के चिठी लिखा थी तो हमनी के ये विश्वासे न हो लगल कि परधान मंत्री हमनी के चिठी लिखा थी जब हमनी बास्तारिक के गामा के लोगण के इकठा करके परधान मंत्री के चिठिया पढ़के सुने लिए तो गामा के लोगण ने बड़ी उत्साहित भेल थीन और पानी बचावे खतिल तलाव के सफाई नया तलाव बनावे ले सर्म दान करके आपन आपन भागीदारी निभावे ले गामा के लोगण ने त्यार भल थीन बारिश से पहले ये उपाय करके अमनी के आगे दिकत पानी के लिए ना होता है। ये अच्छा रहला है कि हमनी के परधान मंत्री हम इनके ठीक समय में अगाह कर दिल दिन। बिर्शा मुंडा की धर्ती जहां प्रकृति के साथ तालमेल बिठाकर रहना संस्कृति का हिस्सा है। वहां के लोग एक बार फीर जल समरक्षन के लिए अपनी सक्रिय भूमी का निभाने के लिए तैयार है। मेरी तरब से सभी ग्राम प्रधानों को सभी सर्पंचों को उनकी सक्रियता के लिए बहुत बहुत शुबकामना है। देश भर में ऐसे कई सर्पंच है जिनोंने जल समरक्षन का बेड़ा उठा लिया है। एक प्रकार से पूरे गाउं का ही वो अवसर बन गया है। ऐसा लग रहा है कि गाउं के लोग अब अपने गाउं में जैसे जल मंदिर बनाने के स्पर्धा में जूड़ गए हैं। जैसा कि मैंने कहा सामोही प्रयास से बड़े सकाराख्पक प्रणाम प्राप्त हो सकते हैं। पूरे देश में जल संक्ट से निपटने का कोई एक फर्मिला नहीं हो सकता है। इसके लिए देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरीके से प्रयास किये जा रहा है। लेकिन सबका लक्ष एक है और वह हैं पानी बचाना जल समुरक्षन। पंजाब में ड्रेनी लाइन्स को ठीक किया जा रहा है। इस प्रयास से वाटर लॉगिंग की समस्या से छोटकारा मिल रहा है। तेलंगणा के थिमाई पल्ली में टैंक के निर्माण से गावों के लोगों की जीनगी बदल रही है। राजस्तान के कभीर धाम्य खेतों में बनाए गए छोटे तालावों से एक बड़ा बढ़लाव आया है। मैं तमिल्लाड के वेलोर में एक सामुईक प्रयास के बारे में पढ़ रहा था। जहां नाग नदी को पुनरजीवित करने के लिए 20,000 महिलाए एक साथ आई। मैंने गड़वाल के उन महिलाओं के बारे में भी पढ़ा है जो आपस मैं मिलकर रेइन वोटर हार्वेस्टिंग पर बहुत अच्छा काम कर रही है। मज़े विश्वात है कि इस प्रकार के कई प्रयास किये जा रहे हैं और जब हम एक जूट होकर मजबूती से प्रयास करते हैं तो असंभव को भी संभव कर सकते हैं। जब जन जन जुड़ेगा जल बचेगा। आज मन की बात के माध्यम से मैं देश्वाश्यों से तीन अनुरोध कर रहा हूं। मेरा पहला अनुरोध है जैसे देश्वाश्यों ने स्वच्छता को एक जन आंदोलन का रूप दे दिया। आईए। वैसे ही जल सवरक्षन के लिए एक जन आंदोलन की शुरुवात करें। हम सब साथ मिलकर पानी की हर्बून को बचाने का संकल्प करें। और मेरा तो विश्वास है कि पानी परमेश्वर का दिया हुआ प्रसाद है। पानी पारस का रूप है। पहले कहते थे कि पारस के स्पर्स से लोहा सोना बन जाता है। मैं कहता हूँ पानी पारस है और पारस से पानी के स्पर्स से नवजीवन निर्मित हो जाता है। पानी की एक-एक मुन को बचाने के लिए एक जागरुकता भियान के सुरुवात करें। इसमें पानी से जुड़ी समस्याओं के बारे में बताएं। साथ ही पानी बचाने के तरीकों का प्रचार प्रसार करें। मैं विशेश रुप से अलग-अलग छेत्र की हस्तियों से जल समरक्षन के लिए इन्वोवेटिव केंपेंज का नेतरुत्व करने का आगरह करता हूँ। फिल्म जगत हो, खेल जगत हो, मिडिया के हमारे साती हो, सामाजिक संगठनों से जुड़े हुए लोग हो, सांस्कृतिक संगठनों से जुड़े हुए लोग हो, कथा किर्थन करने वाले लोग हो, हर कोई अपने अपने तरीके से इस आंदोलन का नेतरुत्व करें। समाज को जगाएं, समाज को जोड़ें, समाज के साथ जुटें, आप देखिए, अपनी आँखों के सामने हम परिवर्तन देख पाएंगे।